Hello dear student, welcome to JE classes Meerut. मैं दीपक शर्मा, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इलेक्ट्रिकल मशीन सेकंड। और बच्चों जैसा कि ये जो चैप्टर चल रहा है सेकंड चैप्टर हम पढ़ रहे हैं सिंगल फेस इंडक्शन मोटर। और लास्ट लेक्चर में बच्चों हमने पढ़ाया था कैपेसिटर, परमानेंट कैपेसिटर मोटर के बारे में, और साथ साथ बच्चों हमने देखा था शेडेड पोल इंडक्शन मोटर, ठीक है, शेडेड पोल मोटर के बारे में देखा था। ये सब बच्चों हमारे इंडक्शन मोटर के बारे में ही चल रहा था, जो कि जो कैपेसिटर स्टार्ट, कैपेसिटर रन, इन सभी मोटरों में बच्चों कैपेसिटर लगाने की जरूरत पड़ती थी, हमें सेंट्रीफ्यूगल स्विच की जरूरत पड़ती थी। लेकिन शेडेड पोल एक मोटर ऐसी मोटर होती है बच्चों जिसे हमें अलग से ना कोई कैपेसिटर लगाने की जरूरत पड़ती है, ना तो इसमें हमें बच्चों कोई सेंट्रीफ्यूगल स्विच की जरूरत पड़ती है। इसकी बाइंडिंग को शेडेड पोल दो सेक्शन में बांट देते हैं और एक को बोलते हैं शेडेड बाइंडिंग करते हैं, और उस बाइंडिंग में एक इंड्यूस ईएमएफ हो रहा था और इस ईएमएफ कारण उसमें current आती है और उसमें एक फ्लक्स बनता है। जो फ्लक्स हमारे अनशेडेड साइड में जो फ्लक्स बनता है उससे कम रहता है, तो कुछ हमें रोटेटिंग फ्लक्स मिलता है और उसके कारण बच्चों हमें क्या होता है कि जो रोटर रोटेटिंग फ्लक्स, आपको पता है थ्री फेस इंडक्शन मोटर कहानी, जब कोई रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड मिल गया स्टेटर पे तो रोटर ऑटोमेटिक उस पर एक बच्चों रोटर पे भी एक टार्क अपना प्रोड्यूस हो जाता, टार्क लगने लगता है, क्योंकि जब किसी धारा प्रवाह करते हुए चालक को यानी रोटर पे जाएगा आपका जो फ्लक्स है रोटर कंडक्टर द्वारा कट होगा, रोटर पे भी एक इंड्यूस ईएमएफ होगा, रोटर पे भी current आएगी। वही कहानी रोटर की जब किसी धारा प्रवाह करते हुए चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं बच्चों तो उसमें एक बल कार्य करने लगता है, यानी बलाघूर्ण उत्पन्न होता है और मोटर आपकी मूव करने लगती है। ये सब इस कहानी मैंने देख लिया था बच्चों। एक चीज बाय द मिस्टेक हमने बोल दिया था कि जो सिंक्रोनस स्पीड होती है, नहीं, जो आपकी बच्चों सिंक्रोनस मोटर होती है वो शेडेड पोल नहीं होती, रिलक्टेंस मोटर और हिस्ट्रेसिस मोटर जो कि हम पढ़ेंगे आपकी जो रिलक्टेंस मोटर होती है और हिस्ट्रेसिस मोटर, ये दोनों मोटरों की बच्चों स्पीड होती है सिंक्रोनस, ये सिंक्रोनस के अंदर आती है। लेकिन shaded pole not a synchronous speed, मतलब ये सिंक्रोनस स्पीड पे मूव नहीं करती। ये चीज ध्यान दीजिएगा, वो बाय द मिस्टेक हो गया था। तो चीजों को आप क्लियर करके बच्चों समझते नहीं। आइए हम देखते हैं। देखिए बच्चों, तो हम पढ़ने वाले हैं यूनिवर्सल मोटर, ठीक है। तो देखेंगे हम यूनिवर्सल मोटर के बारे में। यूनिवर्सल मोटर, बच्चों इसके नाम से ही पता चला यूनिवर्सल। <laughs> यूनिवर्सल मतलब उसको एसी सप्लाई से भी चला सकते हैं और डीसी सप्लाई से भी चला सकते हैं। एक ऐसी मोटर जिसको एसी तथा डीसी दोनों सप्लाईज के द्वारा चलाया जाता है उसे बोलते हैं यूनिवर्सल मोटर। इसे बच्चों क्या करेंगे हम, यूनिवर्सल मोटर जो होती है इसको बच्चों हिंदी में सार्वत्रिक मोटर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यूनिवर्सल मोटर को हम सार्वत्रिक मोटर के नाम से जानते हैं, ठीक, यानी प्रत्यावर्ती एसी मोटर के नाम से भी जाना जाता है। कई नाम से बच्चों इसको जानते हैं हम, सार्वत्रिक मोटर या भी बच्चों इसको एसी सीरीज मोटर के नाम से जाना जाता है। यानी हम इसको लिख सकते हैं सार्वत्रिक, बताओ हिंदी कितनी कठिन है, सार्वत्रिक मोटर, या इसी को बोलते हैं बच्चों हम एसी सीरीज मोटर। सबसे अच्छी बात होती है बच्चों, यह मोटर एसी तथा डीसी दोनों प्रकार की, दोनों प्रकार की विद्युत सप्लाई द्वारा, विद्युत सप्लाई द्वारा चलाई जाती हैं, ठीक है बच्चों, ये दोनों प्रकार की विद्युत सप्लाई द्वारा चलाई जाती हैं, ठीक है। तो जो हमारी यूनिवर्सल मोटर होती है बच्चों वो एसी डीसी दोनों के द्वारा चलाई जाती है। अगर मोटर की बात करें बच्चों तो ये इस, आपका जो डीसी सीरीज मोटर आपने पढ़ा था फर्स्ट ईयर में, डीसी सीरीज मोटर की तरह होती है। डीसी सीरीज मोटर क्या पढ़ते थे कि एक ऐसी मोटर जिसकी फील्ड वाइंडिंग मोटे तार के कम बर्तनों की होती है और उसको आर्मेचर के सीरीज में लगाते हैं, उस मोटर को बच्चों डीसी सीरीज मोटर कहते हैं। बट यहाँ पे कहानी यह है कुछ कि कुछ इसमें आ, इसके संरचना में कुछ चेंजिंग करेंगे, कुछ कंस्ट्रक्शन में कुछ इसमें चीजें ऐसी लगाएँगे, जैसे पता आपको एसी सप्लाई है तो एसी सप्लाई के द्वारा बच्चों उसमें फ्रिक्वेंसी होती है, फ्रिक्वेंसी के द्वारा आपका हिस्टेरेसिस लॉस और एडी current लॉस बनेगा। तो इसके लिए हमें बच्चों एक स्पेशल प्रकार का कोर डिजाइन करना पड़ता है कि जिसमें एक ऐसे मटेरियल का कोर बनाना पड़ता है जिसमें कम से कम बच्चों आपका हिस्टेरेसिस और एडी current लॉस होना चाहिए, ठीक है। आपको पता है जो एडी current लॉस होता है बच्चों वो डिपेंड करता है, बच्चों कह सकते हैं कि हिस्टेरेसिस लॉस अब देखते हैं कि फ्रीक्वेंसी के समानुपाती है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रहेगी उतना ज़्यादा हिस्टेरेसिस लॉस होगा। और एडी current लॉस को बचाने के लिए हमें लेमिनेशन करना पड़ता है। लेमिनेशन, व्हाट इज लेमिनेशन? बच्चों क्या करते हैं कि उसका वार्निश, वार्निश लगा देते हैं, तो लेमिनेशन करते हैं क्योंकि एडी current लॉस को अगर प्योर डीसी है तो हमें लेमिनेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये सारा कुछ हम देखेंगे बच्चों।
तो अगर हमने देखा, देखिए शेडेड पोल, अभी इससे पहले बच्चों हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था शेडेड पोल मोटर ना, देखिए शेडेड पोल मोटर हमने पढ़ा था, थोड़ा इसके बारे में बात करेंगे। शेडेड पोल मोटर, ध्यान दीजिए, शेडेड पोल मोटर में हमने देखा था कि शेडेड पोल एक ऐसी मोटर थी जो कि सेल्फ स्टार्ट थी, ठीक है, मतलब इसके लिए ना तो कोई कैपेसिटर की आवश्यकता पड़ती थी, बस शेडिंग कॉइल इसमें यूज करते थे जिसके द्वारा ये शेडेड सेल्फ स्टार्ट हो जाती थी, ठीक है बच्चों। और बात करते थे शेडेड पोल जो इंडक्शन मोटर होती है, लेकिन इसके द्वारा जो बच्चों स्टार्टिंग टार्क लो होता है, यानी क्या लिख सकते हैं कुछ इसके प्रॉपर्टी के बारे में, लो स्टार्टिंग टार्क, इसका जो बच्चों स्टार्टिंग टार्क होता है, स्टार्टिंग टार्क लो होता है, ठीक है, ठीक, यानी अगर हम बात करते हैं लो स्टार्टिंग टार्क, इसका स्टार्टिंग टार्क लो होता है। और बच्चों पावर फैक्टर भी हमारा कुछ बेटर नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता है, पावर फैक्टर भी हमारा इसका क्या होता है, कम होता है, low power factor, low power factor, ठीक है। आपने देखा था जब कैपेसिटर स्टार्ट या capacitor start and capacitor run motor पढ़ रहे थे बच्चों, तो उसके द्वारा जो हमको मिलता था, यानी कि आ, कह सकते हैं कि उसके द्वारा जो पावर फैक्टर और स्टार्टिंग टार्क बच्चों था वो बहुत अच्छा मिला था। यानी यहाँ पे टार्क जो बच्चों स्टार्टिंग लो स्टार्टिंग टार्क की बात कर ले, टार्क, तो इस बच्चों स्टार्टिंग टार्क इसमें कम मिलता है, लो पावर फैक्टर होता है। देखो इसको हम कम अश्वशक्ति का बनाते हैं, जो शेडेड पोल बच्चों मोटरें होती हैं उनको कम अश्वशक्ति का बनाते हैं, बहुत ही कम रेटिंग की बनाई जाती है, इनकी पावर रेटिंग बच्चों बहुत ही कम होती है। अगर इनकी पावर रेटिंग की बच्चों बात करें शेडेड पोल मोटर की तो बहुत ही कम रखते हैं, जैसे हम कह सकते हैं ये एक बटे पच्चीस से एक बटे छः हार्स पावर की आपकी आती हैं, ठीक है। एक बच्चे ट्वेंटी फाइव से ऐसे लिख सकते हैं one upon twenty five H P से one upon six H P तक रेटिंग की आती है। देखिए इनकी जो रेटिंग होती है बच्चों शेडेड पोल की बहुत कम होती है, लो रेटिंग वाली ये मोटरें होती हैं, ठीक है, इनकी रेटिंग बहुत कम होती है। ये टॉपिक्स आपके लास्ट लेक्चर में हुए थे नहीं, मैंने इसलिए नोट करा दिया कि आप वहां पे नोट कर सकते हैं। एक चीज बच्चों ध्यान रखना है कि ये मोटर सिंक्रोनस स्पीड से नहीं मूव करती है, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में बोल दिया था कि सिंक्रोनस, वो चीज आपको गलत रखना है कि सिंक्रोनस स्पीड से मूव नहीं करती, ठीक है। ये motor not a synchronous speed से नहीं घूमती है, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों यहाँ पे कि और इसका जैसे हमने प्रयोग बोला था कि बहुत ही छोटे, जैसे कि आपका जो आपके शेडेड पोल मोटर होती है, आपके जो फैन टेबल, जो आपका टेबल पंखा होता है, टेबल फैन बोल रहे थे ना, टेबल फैन, टेबल पंखा, टेबल पंखे में आप यूज करते हो। हेयर ड्रायर, हेयर ड्रायर में भी बच्चों यही शेडेड पोल मोटर होती है। देखेंगे जो टेबल फैन होता है बच्चों उसमें कंडेंसर नहीं, कैपेसिटर नहीं लगा होता है, ठीक है। वहां पे आपको शेडेड पोल मोटर होती है क्योंकि हमें कैपेसिटर की आवश्यकता है ही नहीं, ना तो मुझे हमें कोई किसी प्रकार के सेंट्रीफ्यूगल स्विच की आवश्यकता पड़ती है। तो ये सारी चीजें देखिए कि बहुत ही कम रेटिंग की ये सब आते हैं हार्स पावर के लिए बच्चों आते हैं तो ध्यान देना है शेडेड पोल के मोटर के बारे में। और शेडेड पोल मैंने बताया था, इसका जो पोल बनता है बच्चों कुछ इस तरह से बनता है, डिजाइन कुछ इस तरह से करते हैं कि इस सेक्शन में अलग से मैंने एक बाइंडिंग करते हैं, इसको बोलते हैं शेडिंग कॉइल, ठीक है। और इधर जो मेन पोल होता है इस पे हम अलग से बाइंडिंग करते हैं, ये अनशेडेड सेक्शन होता था। तो आपको पता है इधर शेडेड फ्लक्स, अनशेडेड फ्लक्स, इधर शेडेड कॉइल के द्वारा शेडेड फ्लक्स। तो यहाँ पे फ्लक्स का मान कम होता था, यहाँ पे फ्लक्स का मान बच्चों ज़्यादा होता था, तो इसीलिए फ्लक्स का डायरेक्शन कुछ इस डायरेक्शन में होता था। ये सब कहानी मैंने लास्ट लेक्चर में पढ़ा दिया था। हम बच्चों पढ़ रहे हैं एसी सीरीज मोटर के बारे में, ठीक। तो मैंने अभी बच्चों आपको बताया कि एसी सीरीज जो बच्चों मोटर होती है वो सबसे पहली बात है कि इसमें आ, कह सकते हैं कि बच्चों ये डीसी सीरीज मोटर के ही समान होती है और ये एसी और डीसी दोनों सप्लाई पे कार्य करती है। ध्यान समझिएगा, ये अल्टरनेटिंग current और डायरेक्ट current दोनों पे ही कार्य कर सकती है, डायरेक्ट डीसी, ठीक है, दोनों पे भी चलाया जा सकता है। अगर बच्चों हम इसके डायग्राम की बात करें तो डीसी सीरीज की मोटर की तरह ही बनाई जाएगी। देखिए बस इतना ध्यान दीजिए, इसमें भी वही करेंगे हम, ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग है, कम तार, मोटे तार के कम बर्तनों की, वो कहानी वही लिखनी है। ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग है और बच्चों हमने क्या किया, यहाँ पे आर्मेचर लगा रखा है, दिस इज आर्मेचर. यह क्या बच्चों ईजी मैंने यहाँ दिखा रखा है, ये आर्मेचर है हमारा, ईबी बैक ये में विरोधी विद्युत वाहक है, ये मेरा आर्मेचर है, आर्मेचर, ठीक है बच्चों, ये मैंने आर्मेचर को बना रखा है, ठीक, ये है मेरा आर्मेचर और सीरीज फील्ड वाइंडिंग मैंने दिखाया है, यानी आर एस ई कर सकते हो आप, सीरीज फील्ड वाइंडिंग। लेकिन बच्चों यहाँ पे हमने एसी सप्लाई भी दे देने हैं और डीसी सप्लाई दोनों पे कार्य कर सकती है, तो इसी को बोलते हैं सार्वत्रिक मोटर, जो सार्वत्रिक है, अल्टरनेटिंग current पे भी चलेगा और डायरेक्ट current पे भी चलेगा, ठीक है, इसके नाम से ही पता चलता है। तो आप लिखेंगे क्या, एक ऐसी मोटर जिसकी बच्चों फील्ड वाइंडिंग मोटे तार के कम बर्तनों की होती है, यानी एसी सीरीज मोटर की फील्ड वाइंडिंग मोटे तार मोटे तार के कम बर्तनों की होती है, बर्तनों की होती है। बर्तन मतलब बच्चों यहाँ टर्न से मतलब है, टर्न कितने टर्न की है ना होती है। इसे आर्मेचर के, इसे बच्चों आर्मेचर के श्रेणी में, श्रेणी, श्रेणी में लगाया जाता है। ठीक है बच्चों, ध्यान दीजिएगा कि इसे हमें बच्चों क्या होता है कि एसी सीरीज मोटर होती है, इसकी जो फील्ड वाइंडिंग होगी वो मोटे तार के करेंगे कम बर्तनों की, और इसे आर्मेचर के सीरीज में लगाते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे बच्चों आपको दिखाया है। साथ ही साथ बच्चों एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे हम कंपनसेटिंग वाइंडिंग भी करते हैं। पोल पे हम बच्चों कंपनसेटिंग वाइंडिंग करते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जैसे हमने डीसी सीरीज मोटर पढ़ते थे बच्चों, तो वहाँ पे हमें कंपनसेटिंग वाइंडिंग करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती थी, लेकिन यहाँ पे बच्चों हमें कंपनसेटिंग वाइंडिंग करने की आवश्यकता पड़ती है। तो कंपनसेटिंग वाइंडिंग के लिए भी हम आ, कुछ बुकों में आपको यहाँ पे एक बाइंडिंग दिखा देता है इस तरह से, और बोलता है ये हमारी कंपनसेटिंग वाइंडिंग सीरीज में आपको कंपनसेटिंग वाइंडिंग भी बना के दिखाता है। ठीक है, यानी इस टर्न को ऐसे थोड़ा बना लीजिए बाहर साइड। ये बच्चों आपका दिखा दिया गया है कि कंपनसेटिंग वाइंडिंग है जो कि हमने आर्मेचर जो पोल्स होते हैं बच्चों, पोल्स पे ही लगा दिया जाता है, तो फील्ड के सीरीज में ही रहता है, फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में रहता है, आर्मेचर के इसको सीरीज में लगाते हैं, जो भी वाइंडिंग करते हैं आर्मेचर के सीरीज में करते हैं। ठीक बच्चों, तो हमने ये देखा कि जो हमारी यूनिवर्सल मोटर होती है डीसी सीरीज मोटर के ही बराबर होती है। अब अगर बात करें इसका टार्क, इसके द्वारा जो बच्चों टार्क प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा। डीसी सीरीज मोटर में आपने देखा था जो टार्क था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था phi A into I A, phi A into I A DC series motor की तरह ये सिर्फ और सिर्फ इसमें बच्चों कुछ ऐसे अरेंजमेंट हमने कर दिया कि जो एसी सप्लाई देने के बाद भी रन करे। हमने इसमें कंपनसेटिंग वाइंडिंग करना है, हमें इसमें इंटरपोल्स लगाने हैं बच्चों, हमें इसमें इस तरह से कोर मटेरियल यूज करना है, इसका पोल कोर इस तरह से बनाना है जिसमें कम से कम बच्चों हिस्टेरिसिस लॉसेस और एडी current लॉस होना चाहिए। तो इस तरह से हम डिजाइन करते हैं कुछ स्पेशल पर्पज वर्क के लिए। तो ये बच्चों हमारी मोटर जो है तैयार की जाती है और इसको हम बच्चों यूज कर सकते हैं। जो अब मिक्सर होता है उसमें हम यूज करते हैं इसका, हम बच्चों जो आपका कह सकते हैं जो फूड जूसर होता है, जूस बनाने वाली मशीन होती है, उसमें हम यूज करते हैं। तो बहुत सारे जगह जो घरेलू कार्य हैं बच्चों, बहुत जगह ये हमारी मोटर है। आपको कोई मशीन ऐसी दिख रही है जिसमें एसी सप्लाई से भी चलाया जा रहा है और डीसी सप्लाई से भी चलाया जा रहा है, तो वहाँ पे हमारी यूनिवर्सल मोटर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है बच्चों, तो अगर हम इसका कंस्ट्रक्शंस को थोड़ा समझें तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा इसके बारे में। ठीक है बच्चों, तो आइए हम इसके कंस्ट्रक्शंस के बारे में देखते हैं। ठीक, तो अगर हम इसके कंस्ट्रक्शंस को बच्चों बनाएं एसी सीरीज मोटर के, तो इसमें हम कंपनसेटिंग वाइंडिंग का भी यूज करते हैं। ठीक, चलिए, तो कंपन ये इसको हम थोड़ा बच्चों रफ करेंगे और हम देखेंगे कंपन इसके कंस्ट्रक्शंस के बारे में, इसकी थोड़ी सी संरचना बनाएंगे और हम समझने की कोशिश करेंगे जो हमारी एसी सीरीज मोटर है उसके एप्लीकेशंस के बारे में। देखिए, यूनिवर्सल मोटर को बच्चों हम क्या बोलते हैं, एसी सीरीज मोटर, ठीक है। ये बच्चों हमारा चैप्टर नंबर सेकंड चल रहा है और लास्ट आज लेक्चर है, आज कंप्लीटली हो जाएगा। तो हम बोल रहे हैं बच्चों ये हमारी चल रही है AC series motor, AC series motor, ठीक है बच्चों। तो एसी सीरीज मोटर का अगर हम कंस्ट्रक्शन, संरचना बनाते हैं, संरचना, ठीक है, तो संरचना कैसे बनेगी भाई, डीसी मोटर की तरह संरचना बनेगी, वही कहानी, पोल इसमें रहेंगे, स्टेटर पोल रहेंगे, ये दो पोल की हम बना के दिखा रहे हैं आपको इस तरह से, ठीक है बच्चों। इस तरह से बच्चों हम पोल को डिजाइन करेंगे। ये हमारे पोल्स हैं, ठीक, मैंने दो पोल्स को डिजाइन कर रखा है, ठीक है। डायग्राम आप लोग का बहुत अच्छा होगा, ड्राइंग, ड्राइंग थोड़ा अच्छे से बनाइएगा, ठीक है। मैंने दिखा दिया एक नॉर्थ पोल है और दूसरा साउथ पोल है, ठीक बच्चों। अब हमने क्या किया कि यहाँ पे कंपनसेटिंग वाइंडिंग, इस तरह से कंपनसेटिंग वाइंडिंग को दिखाना होता है आपको। ये मैंने क्या कर कर रखा है बच्चों, कंपनसेटिंग वाइंडिंग। ये क्या है हमारी कंपनसेटिंग, समकारी कुंडली, इसको बोलते हैं समकारी, यानी कंपनसेटिंग वाइंडिंग, कंपनसेटिंग वाइंडिंग, ठीक है, यानी समकारी कुंडली, ठीक है, वाइंडिंग, ठीक बच्चों, समकारी कुंडली या समकारी कंपनसेटिंग वाइंडिंग। और ये बच्चों इस पे जो हम वाइंडिंग कर रहे हैं ये मेरी मेन वाइंडिंग है, ध्यान दीजिएगा। मैं यहाँ से दिखाऊंगा कि सप्लाई इस तरह से दिया हूँ, ठीक है, ये मैंने हमने इसी सप्लाई दिया है और इस तरह से बच्चों हमने दिखाया है इसको कि जो मेरा ये है, ठीक है, और इस तरह से बच्चों आप दिखा सकते हैं इसको इस तरह से बाहर लाके, ठीक, ये डायग्राम बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पे रोटर यूज कर लिया ये, ठीक, ये इसका रोटर है। आपको पता है कि इस पे ब्रश लगेंगे, कम्यूटेटर होगा, ठीक है, अंदर ये मेरा शाफ्ट है। डीसी सीरीज मोटर की तरह ही बच्चों संरचना होती है इसकी, ध्यान दीजिएगा, डीसी सीरीज मोटर की तरह ही संरचना होती है। ये कम्यूटेटर हमने दिखा रखा है। ये बच्चों कम्यूटेटर टाइप की मोटर मैं बना रहा हूँ। ये जो मोटर होती है बच्चों कम्यूटेटर टाइप की मोटर होती है, ठीक, ध्यान दीजिए। और यहाँ पे हमारे ब्रशेस लगे हैं, ये हमारे क्या हैं बच्चों, ब्रशेस लगे होते हैं, ये हमारे बच्चों हमने ब्रशेस लगा के रखे हैं, यानी हमने यहाँ पे ब्रशेस लगाए हैं, यानी इसको हम दिखा सकते हैं कि आर्मेचर के बच्चों श्रेणी में हम जोड़ सकते हैं। तो ये मेरी कंपनसेटिंग वाइंडिंग लगाया है और कम्यूटेटर टाइप की ये रोटर है। यहाँ पे जो बच्चों हमने रोटर यूज किया है वो कम्यूटेटर टाइप का रोटर है, ठीक। तो अब हम आगे बच्चों देखेंगे कि इसमें जो टार्क, अगर आपको पता ही है कि हमने सप्लाई दिया इसमें, तो इसमें एक चीज़ तो बच्चों इसमें हमें दो टाइप के जो कोर में लॉसेस होते हैं, आपने पढ़ा होगा कोर में हिस्टेरेसिस लॉसेस भी होता है और एडी current लॉस भी होता है। तो हिस्टेरेसिस लॉस से बचने के लिए हमें एक ऐसे मटेरियल से बनाना पड़ेगा जिसमें कम से कम मटेरियल पे डिपेंड करता है बच्चों, हमें एक अच्छा चुनिंदा मटेरियल चुनना पड़ेगा जिससे कम से कम हिस्टेरेसिस लॉस हो, ठीक है। एक ऐसे मटेरियल से बनाना पड़ेगा जिससे हमारा हिस्टेरेसिस लॉस कम से कम हो। दूसरी चीज बात करते हैं बच्चों, एडी current लॉस जो होता है वो कम होता है लेमिनेशन करके। बच्चों अगर हम इसमें लेमिनेशन का प्रयोग करते हैं तो एडी current लॉस कम होता है। देखिए एक्चुअली क्या होता था, डीसी मोटर में हमें न तो कंपनसेटिंग वाइंडिंग करने की आवश्यकता पड़ती थी बच्चों, और न ही हम क्या करते थे कि इसमें कोई भी अलग से हम लेमिनेशन करते। लेमिनेशन वहां भी करते थे, हमने ये भी लिखा था अगर प्योर डीसी है तो हमें लेमिनेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ध्यान दीजिए, नोट करके लीजिएगा, अगर किसी ये कॉइल में जो सप्लाई दे रहे हो यदि प्योर डीसी है, यदि बच्चों प्योर डीसी है, प्योर डीसी हो तो लेमिनेशन, लेमिनेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती, ठीक बच्चों। अगर ध्यान दीजिएगा, अगर ये मेरी प्योर डीसी होती तो लेमिनेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन अगर पल्सेटिंग डीसी हो, पल्सेटिंग डीसी हो या एसी हो, एसी मतलब अल्टरनेटिंग current मतलब प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है बच्चों, प्रत्यावर्ती धारा हो तो, ठीक है बच्चों, अगर प्रत्यावर्ती धारा हो तो लेमिनेशन की आवश्यकता होती है, लेमिनेशन की आवश्यकता होती है, ठीक है बच्चों, लेमिनेशन की आवश्यकता होती है। लेमिनेशन करने से, लेमिनेशन करने से eddy current loss, eddy current loss कम हो जाता है, कम होता है। ठीक बच्चों, यानी अगर हम इसका लेमिनेशन कर देते हैं बच्चों तो एडी current लॉस को हम रिड्यूस कर सकते हैं। एडी current लॉस को कम करने के लिए हमें इसका बच्चों क्या करना पड़ता है, हमें इसमें लेमिनेशन करने की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है बच्चों, तो मान लीजिए कि यहाँ पे हमने एसी सप्लाई दिया, क्या दिया, एसी सप्लाई। तो अब पक्का है कि बच्चों जब डीसी सप्लाई दोगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जब इसको एसी सप्लाई दोगे तो प्रॉब्लम्स होंगी। ठीक है, यानी कि अगर हम देखें कि ये जो कॉइल लगा है या ब्रश लगा है, इसके बच्चों जो सप्लाई देते हैं हम सीरीज में लगा, सीरीज मोटर का मतलब ये देखो, सीरीज मोटर में हमने अभी बनाया था डायग्राम, ये मेरा क्या है, सीरीज फील्ड है, जैसे मैंने बताया था मोटे तार के कम बर्तनों की होती है, और ये मैंने कंपनसेटिंग वाइंडिंग को दिखाया है, और ये मेरा आर्मेचर है बच्चों, ठीक है, और आर्मेचर है, और मैंने यहाँ पे दिखाया कि सप्लाई दिया गया है। यहाँ पे सप्लाई एसी भी दे सकते हैं और डीसी भी दे सकते हैं। मान लो कि एसी सप्लाई दिया गया है, चूंकि हम एसी सीरीज मोटर पढ़ रहे हैं इसीलिए हम बच्चों इसको कर रहे हैं एसी सप्लाई दिया गया है। ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग है, ये कंपनसेटिंग वाइंडिंग है, हमने बोला था समकारी कुंडली, क्या बोलते हैं इसको बच्चों, कंपनसेटिंग, इधर लिखा पड़ा है आपका कंपनसेटिंग वाइंडिंग है, और ये मेरा क्या है, आर्मेचर है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, इस मशीन में जो भी हमारा टार्क उत्पन्न होता है, टार्क सीरीज में जो टार्क होता है बच्चों, बल आघूर्ण, टार्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फाई इंटू आई ए। ध्यान दीजिएगा, टार्क जो होता है बच्चों वो फाई इंटू आई ए के प्रोपोर्शनल होता है, फ्लक्स और आर्मेचर current के समानुपाती होता है। ठीक है, यानी जो ये फ्लक्स है और समानुपाती, अगर बच्चों हम टार्क का ग्राफ खींचें, टार्क की कंडीशंस को देखें तो कुछ इस तरह से आपको डीसी सीरीज मोटर मिलेगा। देखिए मैं इस पे आईए का ग्राफ खींचता हूं, आईए, ठीक है, आईए के कारण देखो बच्चों हमको कुछ मान लो ये आर्मेचर current कुछ इस तरह से मिल रही है, अल्टरनेटिंग है। आर्मेचर current का नेचर कैसा होता है बच्चों, प्रत्यावर्ती होता है। अगर आर्मेचर current हमारी प्रत्यावर्ती है तो फ्लक्स भी हमारा कैसा होगा बच्चों, फाई भी जो होगा हमारा वो अल्टरनेटिंग ही नेचर का होगा, फ्लक्स भी हमारा बच्चों क्या होगा, अल्टरनेटर ही रेचिंग का हो, नेचर का होगा। अब बच्चों अगर बात करें जिसके द्वारा जो टार्क आता है, थोड़ा सा हम ऊपर बना लेंगे बच्चों इसे। देखिए हमने लिखा था टार्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फाई इंटू आई ए के, आर्मेचर current. ठीक है बच्चों, तो मैंने देखा कि जो आर्मेचर current होती है वो हम जो यहाँ पे current दे रहे हैं बच्चों वो क्या है, अल्टरनेटिंग है, एसी है तो इस तरह से दिखाया मैंने आईए को, ठीक। और बच्चों साथ ही साथ मैंने बोला फ्लक्स का भी नेचर कैसा होगा, जब अल्टरनेटिंग current है तो फ्लक्स भी अल्टरनेटिंग होगा। इन दोनों का बच्चों देखा जाए रिजल्टेंट अगर देखा जाए इन दोनों का लिया जाए तो देखो अगर यहाँ पे देखा जाए ये प्लस है और ये प्लस है, देखिए ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव, ऑल ओवर ये वैल्यू क्या हो जाएगी, टार्क पॉजिटिव हो जाएगा हाफ साइकिल के लिए। अब दूसरी साइकिल के लिए बच्चों हम देखते हैं सेकंड साइकिल के लिए, तो ये निगेटिव निगेटिव, अगर आपको पता है फ्लक्स भी निगेटिव current भी निगेटिव, तो निगेटिव निगेटिव को मल्टीप्लाई पॉजिटिव होगा, तो टार्क will be positive. देखिए टार्क हमारा कभी निगेटिव नहीं आ रहा है, टार्क पॉजिटिव आ रहा है। तो ये मेरा टार्क के बीच का ग्राफ है, ये टार्क को रिप्रेजेंट कर रहा है। देखिए टार्क कभी शून्य नहीं हो रहा है, current देखिए यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव मैग्नीट्यूड फिर से शून्य हो रहा है, लेकिन टार्क कभी जीरो नहीं हो रहा है। टार्क हमें कितना मिल रहा है कि डबल साइकिल, देखो ये फुल साइकिल के लिए मुझे टार्क प्राप्त हो रहा है। तो ये कंडीशंस आपको दिखानी रहती हैं। सीरीज मोटर में देख रही है कि हमने जो फ्लक्स दिया यानी हमको जो टार्क मिल रहा है वो पूर्ण साइकिल के लिए मिल रहा है। टार्क हमें फुल साइकिल के लिए मिल रहा है जब कोई अल्टरनेटिंग current हम कॉइल पे दे रहे हैं तब। तो बच्चों ये हमारी यूनिवर्सल मोटर होती है। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूनिवर्सल मोटर का एप्लीकेशंस आपको लिखने के लिए आ जाता है कि यूनिवर्सल मोटर को हम कहां पर यूज करते हैं, ठीक है। यानी यूनिवर्सल मोटर का अगर हम बच्चों एप्लीकेशंस के बारे में बात करें तो आपको लिखना है, देखिए इसके एप्लीकेशंस के बारे में बच्चों आपको नोट करना होगा, यानी अनुप्रयोग के बारे में, एप्लीकेशन, ठीक है, मतलब यूनिवर्सल मोटर का हम प्रयोग कहाँ करते हैं, ठीक है। हमने बोला था बच्चों जो भी आपका जूसर होता है, जूस की मशीन होती है, उसमें हम बच्चों इसका यूज कर सकते हैं एसी सीरीज मोटर का। और बच्चों आपका एसी सीरीज मोटर के बहुत सारे एडवांटेज बच्चों हर जगह हम लगभग जहां पे भी हमें डीसी सीरीज मोटर यूज कर रहे थे वहां पे हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो जैसे आप लिख सकते हैं कि ग्राइंडर में, टेबल फ्लैन, ब्लोअर में हम इसको यूज कर सकते हैं, ब्लोअर में, ठीक बच्चों, इसको हम ब्लोअर में यूज कर सकते हैं। ग्राइंडर में भी बच्चों यूज होता है, ठीक है, ब्लोअर में यूज होता है हमारा, ग्राइंडर में यूज होता है। और बच्चों हेयर ड्रायर में भी हम यूज इसको यूज कर सकते हैं, हेयर ड्रायर बच्चों हम इसको हेयर ड्रायर में भी प्रयोग कर सकते हैं। और बात करें जितने भी घरेलू आवश्यक कार्य होते हैं, ठीक है, किचन एप्लीकेशंस के लिए, किचन एप्लीकेशंस का मतलब समझ रहे हो ना, किचन की आवश्यकताओं के लिए, किचन और की आवश्यकताओं, आवश्यकताओं के लिए। देखिए किचन की आवश्यकताओं मतलब किचन में जितनी भी आप यूज करते हो, आपको मसाला पीसना हो तो उसके लिए मशीनें आती हैं, आपको जूस बनाना हो तो उसके लिए मशीन आती है, जूसर मशीनें आती हैं, ठीक है। तो उनमें सभी जगह बच्चों आपका यूनिवर्सल मोटर लगती है, वो एसी पे भी चल जाती है, डीसी पे भी चल जाती है। हर जगह जितनी भी एप्लीकेशन जो किचन में आपको देखने के लिए मिलेंगी मशीनें छोटी छोटी, चाहे वो मसाला पीसने वाली मशीन हो, चाहे वो आपका जूस बनाने वाली मशीन हो, तो अलग अलग टाइप के आपकी जो मशीनें घरों में यूज कर रहे हो किचन सामग्री के लिए, वो यही एसी सीरीज यूनिवर्सल मोटर का हम प्रयोग करते हैं बच्चों, ठीक है। और इसका प्रयोग हम अगर देखें तो बच्चों इसका प्रयोग हम कर सकते हैं, ठीक है, पॉलिशर्स में हम करते हैं, व्हीकल में जो भी electrical व्हीकल होती हैं, हम लिख सकते हैं electrical व्हीकल्स जो होती हैं बच्चों, व्हीकल्स में भी इसका यूज करते हैं। Electrical व्हीकल में विद्युत जो व्हीकल साधन होते हैं बच्चों, उसमें भी हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो एटसेट्रा इत्यादि, ये बच्चों हमारे क्या हैं कि इनका हम यूज करते हैं एक यूनिवर्सल मोटर में। ये जो यूनिवर्सल मोटर है हम देखो ब्लोअर में भी यूज कर सकते हैं, ग्राइंडर में भी यूज कर सकते हैं, हेयर बच्चों ड्रायर में भी यूज कर सकते हैं, किचन की जितने भी एप्लीकेशंस हैं, जूस वाली मशीन हो गई, आपके जो व्हीकल्स हैं, जो electrical विद्युत गाड़ियां जो चलती हैं, उसमें भी हम यूज कर सकते हैं यूनिवर्सल मोटर को, ठीक है। तो बच्चों हमने ये देखा कि यूनिवर्सल मोटर, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, इसमें हमने देखा है कंपनसेटिंग वाइंडिंग। सारा कुछ तो समझ में आता है, लेकिन ये कंपनसेटिंग वाइंडिंग क्या होती है और ये कंपनसेटिंग वाइंडिंग का मेन फंक्शन क्या है। तो हम बच्चों देखते हैं कि कंपनसेटिंग वाइंडिंग जो होती है हम इसका प्रयोग क्यों करते हैं, ठीक है। कि अगर हम इस मशीन में कंपनसेटिंग वाइंडिंग यूज की है तो कंपनसेटिंग वाइंडिंग के द्वारा हमें क्या मिलता है, कंपनसेटिंग वाइंडिंग। देखिए बच्चों कंपनसेटिंग वाइंडिंग और इसमें इंटरपोल्स भी लगाए जाते हैं। अच्छा, इंटरपोल्स आपको पता है कि आर्मेचर रिएक्शंस को कम करने के लिए हम इंटरपोल्स लगाते हैं। अगर हम इंटरपोल्स की बात करें तो बच्चों आपने पढ़ा होगा कि इंटरपोल्स का प्रयोग हम कम्यूटेशन, गुड कम्यूटेशन जो स्पार्किंग आ रही है उसमें स्पार्क बैड कम्यूटेशन से बचने के लिए हम एक अच्छा कम्यूटेशन प्राप्त करने के लिए बच्चों, क्योंकि ये कम्यूटेटर टाइप की मोटर है तो जब भी हमारी जो ब्रश जो है कम्यूटेटर से current को कलेक्ट करेगा या ब्रश के थ्रू कम्यूटेटर पे current बच्चों जाएगी, तो वहां पे जो स्पार्किंग होती है, मोटर में स्पार्किंग होती है, उससे बचने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि यहाँ पे उसको कम करने के लिए जो रिलक्टेंस वोल्टेज बनता है बच्चों, जो रिलक्टेंस वोल्टेज बनता है उसको निगलेक्ट करने के लिए हमें इंटरपोल लगाने पड़ते हैं। इंटरपोल लगा के या फिर हम इन कंपनसेटिंग वाइंडिंग करते हैं, उसमें करके बच्चों क्या करते हैं कि उसको, उस वोल्टेज को निगलेक्ट करते हैं, जिससे हमारा मोटर में हमारी जो बच्चों स्पार्किंग वगैरह की समस्या नहीं रहती है। तो ये बच्चों हमने देखा कि अभी जो यूनिवर्सल मोटर है ये होती क्या है, ये, ये एक ऐसी मोटर है जो बच्चों एसी डीसी सप्लाई दोनों की तरह कार्य कर सकती है और डीसी सीरीज मोटर की तरह इसका कार्य होता है और इसकी संरचना भी वैसे ही होती है, लेकिन कुछ इसमें स्पेशल कंस्ट्रक्शंस इसका अलग होता है, क्योंकि इसमें लेमिनेशन करना बहुत ही आवश्यकता होता है। साथ ही साथ बच्चों इसमें हम क्या करते हैं कि एडी current हिस्टेरिसिस लॉस को कम करने के लिए कुछ ऐसे मटेरियल का प्रयोग करते हैं जो कि एडी हिस्टेरिसिस लॉस को कम कर दे, ठीक है। तो ये सारा कुछ हमने देख लिया बच्चों, और हम कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं, आर्मेचर रिएक्शंस को कम कर सकते हैं अब इसके द्वारा। अगला जो बच्चों हम मोटर पढ़ेंगे वो synchronous, single phase synchronous motor. देखिए अगला जो चैप्टर है हमारा single phase three phase synchronous motor.
तो वहीं पे हम आपको सिंक्रोनस मोटर जब स्टार्ट होगा तो वहाँ पे आपको हम पढ़ाएँगे सिंगल फेस। वैसे अभी जान लेते हैं सिंगल फेस इंडक्शन जो आप मोटर है बच्चों सिंगल फेस, इसमें आपकी एक रिलक्टेंस मोटर आती है और दूसरी बच्चों हिस्ट्रेसिस मोटर आती है। छोटे छोटे जो खिलौने होते हैं देखिए उसमें हिस्ट्रेसिस मोटर आपकी यूज होती है। छोटे छोटे जो बच्चे बच्चों के लिए टॉयज होते हैं, खिलौने होते हैं, उसमें हम हिस्ट्रेसिस मोटर का यूज कर देते हैं। आपकी जो बच्चों यहाँ पे देख रहे हैं आपकी शेडेड रिलक्टेंस मोटर होती है, प्रिंटिंग मशीन, प्रिंटिंग मशीन में हम यूज करते हैं रिलक्टेंस। देखिए रिलक्टेंस मोटर जो बच्चों होता है ना, उसका जो रोटर होगा, ध्यान दीजिएगा, रिलक्टेंस मोटर का जो रोटर होगा कुछ स्पेशल तरीके से बनेगा, इस तरह से, मतलब पोल्स कुछ इस तरह से बनाए जाएँगे इसमें, इस तरह से देखिए, मतलब कंटिन्यूअसली पोल्स नहीं रहेंगे, मतलब पोल्स को कुछ इस तरह से डिजाइन किया जाएगा कि कुछ टाइम के लिए इंड्यूस ईएमएफ हो और कुछ टाइम के लिए ना हो। देखो इस सेक्शन में नहीं हो, ये कुछ स्पेशल तरीके का रोटर बनाया जाता है, ठीक है, कुछ स्पेशल तरीके का, मतलब इंड्यूस ईएमएफ हो फिर ना हो। देखिए जब प्रिंट आउट लेते हैं तो प्रिंट आउट रुक रुक के आता है, यानी उस मोटर में इंड्यूस ईएमएफ रुक रुक के बनता है, कुछ इस तरह से मोटर। देखिए इतने सेक्शन में इंड्यूस ईएमएफ होगा, यहाँ पे एयर गैप आ जाता है, यहाँ पे बनेगा, फिर यहाँ पे एयर गैप हो जाता है। जो प्रिंटिंग मशीन है बच्चों वहाँ पे हम रिलक्टेंस मोटर यूज करते हैं, ठीक है। तो ये दोनों सिंक्रोनस मोटर होती हैं और ये इनकी विशेषता होती है, ये दोनों मोटरें सिंक्रोनस स्पीड से मूव करती हैं। सिंक्रोनस स्पीड की अगर बात करूं बच्चों तो एनएस बराबर 120 एफ अपान पी आपने पढ़ा होगा, वो डिपेंड करती हैं बच्चों पोल्स पे और फ्रीक्वेंसी पे। पोल्स और फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती हैं कि कितने पोल की मोटर है और कितनी फ्रीक्वेंसी है, उसी के अनुसार बच्चों हमारी सिंक्रोनस स्पीड। ये कंटिन्यूअसली सिंक्रोनस, इससे पहले जितनी भी मोटर बच्चे हमने पढ़ा वो कोई भी मोटर सिंक्रोनस स्पीड पे मूव नहीं करती है। तो बच्चों हमने ये देखा कि जो भी रिलक्टेंस मोटर है, जैसे सिंक्रोनस मोटर पढ़ेंगे तो उसमें हम रिलक्टेंस मोटर के बारे में बता देंगे आपको बहुत अच्छे से। तो ये मेरा दूसरा चैप्टर बच्चों एकदम कंप्लीट होता है। यहाँ पे सिंक्रोनस मशीन का जो बच्चों कॉन्सेप्ट अलग है, तो उसको वहाँ पे पढ़ाएँगे तो आपको बहुत ज़्यादा समझ में आने वाला। कुछ मोटर स्पेशल है उनके बारे में पढ़ेंगे। तो ये मेरा आज सेकंड चैप्टर जो बच्चों आपका कंप्लीट होता है। तो आज के लेक्चर में बच्चों इतना ही रखते हैं।